आगरा स्थित राजपुर चुंगी मार्केट की कॉस्मेटिक दुकान पर दो युवतियों द्वारा तोड़फोड़ करने का मामला सामने आया है, जहां दो युवतियों द्वारा महिला दुकानदार के साथ मारपीट भी की गई और दुकान का सारा सामान भी फेंका गया। पूरे मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर अब तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं पीड़ित परिवार ने थाना सदर में शिकायत दर्ज कर कार्यवाही की मांग की है। आगरा के राजपुर चुंगी मार्केट की कॉस्मेटिक दुकान पर दो युवतियों द्वारा तोड़फोड़ करने का मामला सामने आया है। वीडियो एक मिनट और चौदह सेकंड का बताया जा रहा है, जिसमें आप साफ तौर से देख सकते हैं कि किस तरह फिल्मी अंदाज में दो युवतियां कॉस्मेटिक शॉप पर आईं, जिसके बाद वहां उनकी महिला दुकानदार से कहासुनी होने लगी। बातचीत थोड़ी देर में काफी बढ़ गई। युवतियों और महिला दुकानदार के बीच नोकझोंक होने लगी। तभी एक युवती ने दुकान के काउंटर पर रखे सामान को फेंकना शुरू कर दिया और दोनों के बीच मारपीट होने लगी। इतना ही नहीं, युवतियों ने हाथों में एक रॉड और डंडों से चंद मिनटों में हजारों का सामान तहस नहस कर दिया। अब युवतियों की धमकियों और मारपीट से पीड़ित दुकानदार दहशत में है। इस पूरी घटना के बाद पीड़ित ने थाना सदर में आरोपी युवतियों के खिलाफ शिकायत दर्ज कर कार्यवाही की मांग की है। DG MAHARAJA NEWS के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।